ट्रेन से सफर करने वाले लोग जानते है कि इंडियन रेलवे भारत के ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम के दिल की धड़कन है एशिया का सबसे बड़ा ये नेटवर्क हर रोज लाखो करोडों लोगों को सटीक समय पर उनकी डेस्टिनेशन पर पहुँचाता है जरूर आपने भी कई बार इस ट्रेन के सफर का मजा लिया होगा लेकिन क्या कभी आपको ये खयाल भी आया कि बड़े जोर शोर से पट्री पर दोड़ती ये ट्रेन बंती कैसे है इसके सबी पार्ट्स को आकर असेंबल कैसे किया जाता है कोच, रेल वील और इंजिन को अलग-अलग तयार करके आखिर साथ में कैसे लगा के पूरी ट्रेन तयार करती जाती है चलिए आज भारतिय रेल के तयार होने की पूरी प्रोसेस हम आपको बताते है और ये भी बता देते हैं कि आखिर इसे तयार कहा किया जाता है हमारे देश के विकास में ट्रांस्पोर्टेशन सिस्टम का एक बहुत बड़ा हाथ है एक दौर था जब भारत रेल इंजिन विदेशों से खरीदता था लेकिन आज हमारा देश इंजिन तो क्या पूरी ट्रेन को असेंबल करने में सक्षम है जी हाँ आपको रोज कम खर्च में सफर करने वाली ये ट्रेन भारत में ही असेंबल होती है इसे बनाने और जोडने का जिम्मा भारत की कुछ कमपनीज पर होता है वैसे बता दे कि एक ट्रेन को बनाने में कई चीजों का खयाल रखा जाता है इसकी मैनुफेक्चरिंग के कई चरण होते है फुल स्केल डिजाइन ट्रेन मॉडल से लेकर कोच के डिजाइन और असेंबल तक कई चीजों का खयाल रखना ज़रूरी होता है लेकिन इन्हें जोडने से पहले कोच, पहिये और इंजिन को बनाया जाता है ट्रेन में मजबूत पहियों की एक बड़ी जिम्मेदारी होती है रोज रफतार से दोडने के लिए इनका परफेक्ली काम करना ज़रूरी होता है इसलिए इसे बनाने की प्रोसेस भी आसान नहीं होती है ट्रेन के पहिये को बनाने के लिए सबसे पहले रॉट को बनाया जाता है इसके लिए सबसे पहले उन्हें ब्लेट से छोटे छोटे टुकडों में काटा जाता है फिर इन्हें मैगनिट्स की मदद से मूव करके कंडक्शन में रखा जाता है कंडक्शन के अंदर रॉट 15 मिनिट में गर्म हो जाती है जिसके बाद उन्हें कन्वेयर बेल्ट की मदद से मूफ करके दूसरी कंडक्शन मशीन में रखा जाता है ऐसा रॉट के टेंपरिचर को बढ़ाने के लिए किया जाता है ताकि इन्हें परफिक्ट शेप और साइस दी जा सके इस प्रक्रिया के बाद रॉट को बाहर निकाल कर एक आम में रखा जाता है जहां एक भारी भरकम प्रेस रॉट को आकार देने का काम करती है लगातार दो बार प्रेस करने से रोड पहिये की पॉफिक्ट शेप में आ जाते है खेर अभी काम खत्म नहीं होता क्योंकि आगे रोलर प्रेस की मदद से पहियों को प्रेस किया जाता है ताकि वो पट्री पर चलते हुए अपने ग्रिब बना कर दोड सके पहिये को एक शेप देने के बाद बारी होती है उसके बीच के हिस्से को काटने की इसके लिए पहियों को दूसरी रोलिंग प्रेस मशीन पर रख दिया जाता है और उसके बीच के हिस्से को काट दिया जाता है इसके बाद पहियों की लंबाई को नाप कर उन्हें पानी में ठंडा होने के लिए छोड़ दिया जाता है पहियों के नॉर्मल टेंपरेचर पर आते ही उन्हें एक पोफिक डैमेंशन में लाने के लिए उनकी रिम और एजिस पर काम किया जाता है मशीनरी की मदद से जब पहिये सटीक आकार में आ जाते है तब इन्हें टेस्ट किया जाता है अगर टेस्टिंग में पहियों का आकार और कॉलिटी अच्छी होती है तो उन्हें तयार करके ट्रेन के साथ असेंबल करने के लिए अगली फैक्टरी में भेज दिया जाता है पहियों के बाद अब बात करें एंजिन की तो ट्रेन में एंजिन का एहम हिस्सा होता है इसी के दम पर ट्रेन रफ़तार से दोड़ पाती है इन एंजिन को प्राइम मूवर भी कहते है वैसे बता दे कि ट्रेन में लगे एंजिन बहुत बड़े और टेकनिकल होते है जिन में 16 लेकिन ये सवाल कभी किसी के जहन में नहीं आता कि आखिर इन्हें तैयार कैसे किया जाता है बहुत कम लोग जानते हैं कि ट्रेन के डिब्बे को स्टेनलेस टील से बनाया जाता है जबकि इसके इंटीरियर हिस्से को बनाने में अलुमीनियम का इस्तिमाल होता है दरसल कोच को बनाने के लिए बड़ी बड़ी शीट्स को जोडा जाता है इस काम में मैन पावर भी काफी लगती है सबसे पहले डब्बो के सभी हिस्सों को अलग अलग तैयार किया जाता है हर हिस्से पर काम होता है इनके मॉडल से लेकर बॉडी असेंबली और टेस्टिंग का पूरा खयाल रखा जाता है जब कोच की बॉडी तयार होती है तो इसे पेंटिंग के लिए भेज दिया जाता है साथ में उनके इंजिन को भी तयार किया जाता है बता दे कि इस दोरान ट्रेन के डबो में विंडोज और बॉडी भी फिट की जाती है अब बारी आती है ट्रेन के सबी हिस्सों को असेंबल करने की इसके लिए स्प्रिंग लगा कर एक बड़े प्लैटफॉर्म को तयार किया जाता है जिसमें उपर ट्रेन का धांचा होता है और नीचे पहियों को सेट किया जाता है ध्यान रहे ट्रेन के मॉडल के हिसाब से पहियों को चुना जाता है पहिये लगाने के बाद इसमें केबल्स के सारे काम को अंजाम दिया जाता है साथ ही इसके interior को भी जोडा जाता है सीट से लेकर toilet, cabin और air conditioning की सारी equipment को लगाया जाता है आपने देखा होगा कि train कई functions और software's पर काम करती है उन सभी software's को भी train में assemble किया जाता है इस काम में manpower का काफी इस्तिमाल होता है train को assemble करने के बाद उसे finishing दी जाती है interior को चमकाने से लेकर बाहर की body को भी perfect बनाया जाता है और इसके बाद बारी आती है testing की आपको बता दे कि सबसे पहले train में लगाये गए static functions को टेस्ट किया जाता है साथ ही साथ low speed में इसके dynamic test को भी conduct किया जाता है computer के जरिये भी train के सभी equipment को cross check किया जाता है ताकि गलती की कोई गुंजाईश ना रहे factories में train को assemble करने की ये प्रक्रिया जानने के बाद आप ये तो समझी गए होंगे कि एक सफल और जिम्मेदार transportation system को बनाना आसान नहीं है भारत में ये काम कुछ companies को सौपा गया है इसमें सबसे पहला नाम rail wheel factory का आता है जो कि भारत के बैंगलोर में स्थित है इस factory में rail के wheels, axles बनने से लेकर railroad wagons, coaches और locomotives बनने तक का काम होता है इसके अलावा जो company विशेश तोर पर train की technology को बनाने का काम करती है वो है BEL, BHEL यानि भारत Heavy Electrical Limited आपको बता दे के engineering की feel में इस company का एक बहुत बड़ा नाम है ये company एक सरकारी संस्ता है जिसे 1964 में establish किया गया था भारत में electric power generation की feel में भी भेल एक बहुत बड़ा नाम है Indian railway के विकास में भी इसका एक बड़ा योगदान है इन्होंने railway के लिए electric engine और locomotive बनाने में भी काफी काम किया है ट्रेन को बनाने और assemble करने का काम modern coach factory राय बरेली भी करती है उत्तर प्रदेश के राय बरेली में मौझूद ये factory खास तोर पर railway coach की production का काम समभालती है यानि की जिन रेल डबों में हम बैठते है वो इस factory में भी तयार होते है अब तो आप समझी गए होंगे कि ट्रेन के सभी उपकरन को बनाने और साथ में जोड़ेने की प्रक्रिया काफी पेचीदा है इसकी हर एक बारी की पर काम किया जाता है जिससे आपको एक safe transport system मिल पाता है ट्रेन के manufacturing की ये प्रक्रिया आपको कैसी लगी हमें comment section में जरूर बताए हम फिर हाजर होंगे कुछ नए रोमांचिक topic के साथ